आगे बढ़ते हैं, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda इस वक्त क्या कह रहे हैं, सीधा सुनिए India News पर।
महिला पिट रही है, ये कल्चर क्या है? दिस, आप ये देखिए, इसको घटना को सिर्फ इतना ही मत लीजिए, ये आम आदमी पार्टी का की संस्कृति बताती है कि ये घर बुला करके पीटते हैं और किसी ऐसे तैसे को नहीं, महिला को, और वो भी राज्यसभा की सांसद जो इनकी पार्टनर रही है, फाउंडिंग मेंबर रही है। ये इनकी सोच है, इनकी, इनकी इतनी, इनकी इतनी गिरी हुई सोच है। और चीफ सेक्रेटरी, एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का चीफ सेक्रेटरी, वो पिट जाता है। तो ये आपका कल्चर बताता है, आपकी संस्कृति बताती है, और आप एक्सपोज्ड हैं। और दूध का दूध पानी का पानी का होगा, दिल्ली की जनता इसका जवाब मांगेगी।
But they are saying कि स्वाति जी जो हैं वो she fell for a trap. क्या स्वाति जी ने आपसे मदद मांगी, आपकी पार्टी से मदद मांगी थी?
हमें, हमें, हमें हमारे कभी नज़दीक भी नहीं आए, ना हमारी कभी बातचीत है। और हम तो छोड़िए, हमारे पार्टी के भी किसी, ये हमारा तरीका नहीं है। हम तो बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड लोग हैं, जो बात होती है वो होती है।
हम्म।
इस तरीके से हम नहीं काम करते हैं और इस तरीके से किसी को गुमराह होने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
आप यानी आपकी चोरी पकड़ी जाए तो आप कोतवाल को डांटने लगोगे, उल्टे चोर कोतवाल को डांटे।
और वो तो ये भी कह रहे हैं कि आ, अभी मतलब हर मीटिंग में वो कह रहे हैं।
दो बातें हैं जी। सबसे पहले कि उनकी कोई भी क्रेडिबिलिटी नहीं है, उनकी पार्टी की भी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, उनके नेताओं की भी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, और Kejriwal की भी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। झूठ के बुनियाद पर बैठे हुए ये पार्टी और ये इन-, ये व्यक्ति है। दूसरा, ये किसी भी स्तर तक नीचे उतर सकते हैं, कोई भी आरोप लगा सकते हैं, लेकिन कोई भी आरोप दूसरे पर टिकता नहीं है और इनसे कोई भी आरोप, इनसे ये बच नहीं पाते हैं।
हम्म।
तो मेरा आरोप है चीफ सेक्रेटरी की पिटाई हुई, मेरा आरोप है महिलाओं की, वो आप, वीडियो में भी आप देख रहे हैं, जो उन्होंने वीडियो रिलीज किया उसमें भी आप आवाज़ सुन रहे हैं, वो किसकी आवाज़ है?
बंगाल में जो हिंसा होती है उसका कोई इलाज नहीं है।
है ना इलाज, बिल्कुल है, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट हमको को, उसमें इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है, because law and order is a state subject. हम उनको सपोर्ट दे सकते हैं, लेकिन ममता जी का इंटेंशन ही नहीं क्लियर है। इंटेंशन मैं बोलूँ डाउटफुल नहीं है, इंटेंशन विशिएटेड है, डूबियस है।
वो, वो नहीं चाहती हैं। आखिर देखिए, ये, अ, शाहजहां शेख के केस में आपने इतने दिन चुप्पी रखी, सीबीआई को इंक्वायरी देनी पड़ी, सीबीआई को इंक्वायरी हाई कोर्ट को देनी पड़ी, महिलाएँ चिल्ला चिल्ला के बोल रही थी, डेलीगेशंस जा रहे थे, आपके कान में जू तक नहीं रहेंगी।
वो तो कह रही है कि वो सारा आपके, आपकी तरफ से किया गया साजिश है।
अब यही मैं बोलता हूं ना, इसी, इसी को बोलता हूं कि डिसऑनेस्ट एडमिनिस्ट्रेटर, डिसऑनेस्ट पॉलिटिशियन। आप, मैं चीफ मिनिस्टर हूं और मेरे पास कोई केस आए, I will say I will investigate into it, go into the details of it, find out why do did you keep quiet, और बाद में बोल दो कि बीजेपी का कॉन्कॉक्टेड है। What is this? आपके बहुत ही, बहुत ही निम्न स्तर के आपके स्टैंडर्ड्स हैं पॉलिटिक्स और एडमिनिस्ट्रेशन को देखने के, प्योर पार्टिजन। और, और एक बात और स्मिता जी, सबसे दुख की बात है कि ये वोट के खातिर नेशन से कॉम्प्रोमाइज करती है।
Why do you think?
मैं बहुत सीरियस चार्ज लगा रहा हूं कि ये नेशन के साथ कॉम्प्रोमाइज करती है।
जी
ये जितना ये हमारे, अ, जो घुसपैठिए हैं, इन सबको प्रोटेक्शन देना, उनके आइडेंटिटी कार्ड बनाना, उनके राशन कार्ड बनाना, ये काम टीएमसी के वर्कर्स करते हैं और वोटर बनाते हैं।
घुसपैठी।
ये एंटी नेशनल काम है और उनको प्रोटेक्शन देते हैं। तो for the sake of chair they are ready to compromise with the state, they are ready to compromise with nation. ये देश के साथ कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं।
वो कहती हैं कि अगर आप इलेक्शन वहाँ जीत जाते हैं और अगर नेशनल इलेक्शन भी जीत जाते हैं, इसके बाद अब कोई इलेक्शन नहीं होंगे। This is what she is telling everybody. और दूसरी चीज़ वो कह रहे हैं कि सीएए के लिए she is telling her, uh, audience, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी सारे लोग हैं जो बांग्लादेश से आए हैं, रेफ्यूजीज हैं, कि सीएए का फॉर्म बिल्कुल मत करना, नहीं तो you will be picked up and thrown out.
ऐसा है, मैं क्या कह रहा हूं कि ये अब इनको दिख गया है कि इनके हाथ से बात निकल रही है, तो यह जो इनके, इन्होंने जो जिन लोगों को प्रोटेक्शन दिया है उनके मन में डर पैदा करके वोट लेने की कोशिश है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। मैं ये साफ कह रहा हूं कि ये सब एंटी नेशनल, देश के साथ गद्दारी करके हर कुछ हो सकता है वो करने का ये प्रयास कर रहे हैं। सीएए किसी को बाहर से आने वाले को नहीं देना है। ये ममता समझती नहीं है क्या? ममता इतनी अनपढ़ है क्या? नहीं, समझदार है, जानती है, लेकिन वहां के लोग जो भोले भाले हैं और अनजान हैं उनको गुमराह करने की कोशिश कर रही है। ये लोग तो आ गए हैं, ये तो बीस-बीस साल से यहां रह रहे हैं और ये रिलीजियस प्रोसिक्यूशन के कारण, धार्मिक उत्पीड़न के कारण आए हैं। 23 से हमारी संख्या घट करके 3% हो गई हिंदू पॉपुलेशन। वो यहां पर आए हैं, उनके बच्चे पढ़ रहे हैं, मकान नहीं खरीद सकते क्योंकि सिटीजन नहीं है, इंजीनियरिंग में एडमिशन नहीं ले सकते क्योंकि सिटीजन नहीं है, मेडिकल की पढ़ाई नहीं कर सकते क्योंकि सिटीजन नहीं है। इनको न्याय दिलाना काम है कि नहीं है? लेकिन तुम्हारा जो लार्जर काम है या लार्जर कंस्टिट्यूएंसी है जो तुमने सेपरेट करके रख करके उनको मेन स्ट्रीम में आने से रोकती हो, उनको तुम, अब शब्द आएगा माइनॉरिटी, अब माइनॉरिटी बोलूं या मुस्लिम बोलूं वही आएगा, उनको तुम अलग रखने के लिए, उनको एड्रेस करने के लिए इस सीएए का एक तरीके से मिस इंफॉर्मेशन और जिसको बोलेंगे wrong information, anti national activity Mamata ji कर रही हैं।
In your view, election के बीचों बीच why do you think she said कि मैं अलायंस से बाहर आती हूँ और मैं आउटसाइड सपोर्ट दूंगी अगर इंडिया अलायंस का की सरकार बनती है? इलेक्शन के बीचों बीच ऐसे क्यों कहा?
वो जाने, लेकिन सेल्फ सीकिंग इंपॉर्टेंस के लिए तो हमेशा ही वो कुछ करती रहती हैं। कभी भी अलायंस की मीटिंग में गई तो बीच में उठ के आना जाना, अपनी बात बोल करके निकल जाना, ऐसी सब चीज़ें चलती रहती हैं।
क्योंकि नाम भी उन्होंने ही दिया था इंडिया अलायंस का, और उसके बावजूद इलेक्शन के बीचों बीच she has done this.
हाँ, मैं उनके, उनका थॉट प्रोसेस क्या है इसके बारे में तो मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन वो कोई बहुत स्टेबल माइंड की हैं ऐसा उनका कर्तृत्व हमने नहीं देखा है। वो हमेशा ही अनस्टेबल रहती हैं।